Hello guys, welcome to another video of stock market. Friend, Jagran Prakashan की ओर से दिसंबर क्वार्टर की फाइनेंशियल रिजल्ट पेश हो चुका है। आज के इस वीडियो में एनालिसिस करेंगे स्टैंडअलोन कंसोलिडेटेड दोनों रिजल्ट्स आउट हो चुका है जो कि हम लोग कवर करेंगे। चलिए फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करते हैं। और गाइस पहले हम लोग कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल रिजल्ट को कवर करेंगे। और यहाँ पे अगर हम नंबर्स की बात करें, यहाँ पे देखिए लेफ्ट में स्टैंडअलोन और राइट में कंसोलिडेटेड नंबर लैक्स में है। तो कंसोलिडेटेड में अगर इनकम की बात करें तो 537.4 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 476.7 करोड़ का, दिसंबर 22 क्वार्टर में 509.8 करोड़ का इनकम है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में इंक्रीज है, ईयर ऑन ईयर की इनकम में इंक्रीज किया है। एक्सपेंसेस हुआ इस बार का अगर हम लोग देखे जाए तो कंपनी का जो एक्सपेंसेस है गाइज 440.5 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 420 करोड़ का और दिसंबर 22 क्वार्टर में 442 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था, जो कि quarter on quarter year on year की एक्सपेंसेस भी इंक्रीज किया है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट 96.9 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 56.4 करोड़ का, दिसंबर 22 क्वार्टर में 67.5 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year दोनों में इंक्रीज किया है। नेट प्रॉफिट कंपनी का है इस बार का, अगर हम लोग यहाँ पे नेट प्रॉफिट की बात करें तो कंपनी का जो हुआ है 73.4 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 41.5 करोड़ का, दिसंबर 22 क्वार्टर में 82 करोड़ का प्रॉफिट है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में इंक्रीज है बट ईयर ऑन ईयर में डिक्रीज किया। और ईयर ऑन ईयर में डिक्रीज करने का कहीं सबसे बड़ा रीजन है कंपनी का इस बार का अगर देखा जाए तो एक्सेप्शनल आइटम्स, जो कि पिछले क्वार्टर में मतलब दिसंबर 22 क्वार्टर में 38.6 करोड़ का गेन हुआ था। और ये कहाँ पे हुआ था, तो ये जो हुआ था ये हुआ था क्योंकि कंपनी को जो है सो लीज होल्ड लैंड और उससे रिलेटेड एसेट्स जो है उसका सेल या ट्रांसफर गेन जो है सो ट्रांसफर पर गेन हुआ था कंपनी, और इसी कारण से कंपनी का प्रॉफिट जो है कंसोलिडेटेड में ईयर ऑन ईयर में डाउन देखने को मिली है। अगर हम ईपीएस की बात करें तो 3.39 रुपीज़ का क्वार्टर ऑन क्वार्टर में यहाँ पे देखा जाए तो इंक्रीज है, बट ईयर ऑन ईयर में भी इंक्रीज किया है बिफोर एक्सेप्शनल आइटम्स, जो से बहुत अच्छी ग्रोथ हुआ है, लेकिन कंपनी का आफ्टर एक्सेप्शनल आइटम्स में डाउन देखने को मिला है। ऑपरेटिंग मार्जिन यहाँ पे कंपनी का जो पेश हुआ है ना गाइस इस बार का अगर ऑपरेटिंग मार्जिन की बात करें तो गाइस कंपनी का 20.53% का है, प्रॉफिट मार्जिन 13.67% का है, दोनों क्वार्टर ऑन क्वार्टर में इंक्रीज है बट ईयर ऑन ईयर में डिक्रीज किया है। अगर हम स्टैंडअलोन फाइनेंशियल रिजल्ट को कवर करें, इनकम है 454.4 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 402 करोड़ का और दिसंबर 22 क्वार्टर में 433 करोड़ का इनकम है। Quarter on quarter year on year दोनों में इंक्रीज किया है। एक्सपेंसेस हुआ 357.7 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में आ, अगर हम बात करें 357 करोड़ के एक्सपेंस हुआ, पिछले क्वार्टर में three hundred three hundred forty two crore का एक्सपेंस हुआ था और दिसंबर 22 क्वार्टर में 366 करोड़ का एक्सपेंस था। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में भले इंक्रीज हुआ है लेकिन ईयर ऑन ईयर में एक्सपेंसेस बहुत कम हुआ है, जिसके कारण प्रॉफिट में अच्छी ग्रोथ है। ऑपरेट और यहाँ पे प्रॉफिट है इस बार का, अगर हम ऑपरेटिंग प्रॉफिट की बात करें तो 96.6 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 90 और 60 करोड़ का और दिसंबर 22 क्वार्टर 67 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year दोनों में इंक्रीज किया है। नेट प्रॉफिट 73.9 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 44.8 करोड़ का और दिसंबर 22 क्वार्टर में 50 करोड़ का प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year दोनों में इंक्रीज किया है। ईपीएस कंपनी का है 3.4 रुपीज़ का, quarter on quarter year on year दोनों में इंक्रीज किया है। तो गाइस देखिए सेगमेंट वाइज बात करें तो printing, publishing and digital, FM radio business, others, इन तीनों से रेवेन्यू जनरेट कर रेवेन्यू बहुत अच्छी ग्रोथ है, लेकिन कॉन्सॉलिडेटेड में एक्सेप्शनल आइटम से पिछले साल दिसंबर 22 क्वार्टर में गेन होने के कारण ही ईयर ऑन ईयर की प्रॉफिट में डाउन हुआ था, लेकिन स्टैंड अलोन में बहुत अच्छी ग्रोथ हुआ क्योंकि ईयर ऑन स्टैंड अलोन में एक्सेप्शनल आइटम्स ऐड नहीं किया गया। तो कह सकते हैं गाइस कंपनी बहुत ही स्ट्रॉन्ग रिजल्ट पेश किया। तो हम लोग वीडियो कहीं पर एंड करते हैं, अगर कोई डाउट है कमेंट बॉक्स में पूछे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye bye.